सियोर जिलेकिन असुरुला गंच सिवल अस्पिताल में पदस्थ ब्लॉक आफिसर से नाराज पटवारी संग ने मोचा खोल दिया है शनिवार को पटवारी संग ने स्टीम दिनेश चिंक टोमर को ग्यापन सौंपते हुए कारवाई की मांग की है ग्यापन में पटवारी संग ने बताया कि 30 जून को तहसिल शाखा में पदस्थ कानुन गोगा तहसिल कर्यले मचानक सीने में दर्द होने पर उन्हें शास्थ की अस्पिताल में भरती कराया गया था जब गंफिर इस्थिती होने पर भी बीमो मनीश सारस्वत देखने नहीं आये उन्हें बार बार बुलाने पर भी उनके द्वारा कोई गंफिरता नहीं दिखाई गई उनकी कारी किरपती इस प्रकार की उदासीनता से तहसिल कर्मचारी की मृत्ती हो गई बीमो की इस लापरवाही को लेकर संपूर्ण तहसल स्टाफ में आक्रोश है एवं बीमो के खिलाफ करी कारवाही की मांग की गई वहीं बीमो मनीश सारस्वत ने अपने उपर लग रहे आरोप को निराधार बताया है इसमें मुझे जो ग्यात हुआ हैं वह यह हुआ है कि एक तहसील का कमचारी जो की काफी सीरियस कंडिशन में इमर्जेंसी में हॉस्पिडिल में लाए गया तता मेरे इमर्जेंसी डॉक्टर डॉक्टर राहुल शर्मा दौरा उनको देखा गया देखने के पश्चा दी पाया गया कि उनको सीवियर एमाई था उसका पूरा लाइन आफ टीटमेंट उनने दिया उसमें इनका ECG में काफी चेंजेस आये थे इसीजी चेंजेस के अनुसार से डॉक साब ने जो भी उसका संपूर लाइन आफ टीटमेंट होता है वो पूरा उन्होंने दिया इसके पच्छा जैसी मुझे पता चला कि कोई एक पेशेंट तेसील का आया है मेरे दोरा वहां पे मैं तुरंट पहुंचा और वहां देखा त उसी के दोरा उनकी डेत हुई है तता उनकी मेडिकल हिस्ट्री में भी यह पता चला है कि वह पहले भी काडियक प्येशेंट रह चुके हैं वही अनुविभागी अधिकारी राजस्व दिनेश्ट सिंग तोमर का कहना है कि पटवारी संग के माध्यम से आविदन मिला है कार पटवारी का अधिकार हमारा नहीं है वरिष्ट अधिकारी को इस विचोई पर अवगत करा दिया जाएगा पटवारी के सभी तैसिल के सभी कर्मचारियों ने ग्यापन दिया है कि हमारे यहां जो एक कानून को ठेव श्री गुलारे जी इनको अचानक दर्द हुआ था हास्पिटिल ले गए हास्पिटिल में इनका ऐसा कहना है कि बरिष्ट जो डॉक्टर है उनको देखना था उनक इनको देखना था यह नहीं देखा है कि यह अस्पताल में कम बेटते हैं अपने निवास को पर ज्यादा इलाज करते हैं इस संबन में पहले लिखा गया है लेगन अभी तक कि कारवाई करने का अधिकार मुझे नहीं है बहराल अब देखना यह होगा कि ब्लॉक आफिसर पर कारवाई होती है या इसी तरह से बटवारी संग को परिशान होना पड़ेगा नस्रुल्ला गंच से वसीम खान की रिपोर्ट